नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
दुर्गा पूजा के बीच Jharkhand में नक्सली कर सकते हैं हमला, छह बॉर्डर होंगे सील। दुर्गा पूजा की तैयारियों को लेकर जिला प्रशासन की ओर से जारी संयुक्त आदेश में नक्सली हमले की आशंका व्यक्त की गई है। आदेश में कहा गया है कि शहर के बाहरी छोर पर स्थित Birsanagar, Govindpur, Sundarnagar, Parsudih, Bagbera, Mango, MGM, Azadnagar border sealing के लिए प्रतिनियुक्त बल नक्सलियों के अचानक हमले से बचने के लिए आवश्यक सतर्कता बरतेंगे। Pardi Chowk, Dimna Chowk, Mango bridge, checking guard, Kharkai bridge, Kadma toll bridge तथा दोमुहानी में शहर सीलिंग के लिए 12 सशस्त्र हवलदार और 48 पुलिस बल को लगाया गया है। इसके अलावा आठ पदाधिकारियों को भी लगाया गया है। बता दें, सिदगोड़ा थाना क्षेत्र की सभी मूर्तियां एग्रीको गोल चक्कर से दाहिने होते हुए, एनएमएल एग्रीको गोल चक्कर से बाएं होते हुए भुइयां डी गोल चक्कर के स्वर्ण नदी के पांडे और स्वर्ण रेखा घाट पर विसर्जित करेंगी। लोहरदगा में अपराधियों ने महिला सिपाही की लूट ले गए बाइक। लोहरदगा रांची मुख्य पथ में लोहरदगा जिले के कुड़ू थाना क्षेत्र के एनएच पचहत्तर में कोकर के समीप बुधवार रात अज्ञात अपराधियों ने हथियार का भय दिखाकर महिला कांस्टेबल और उसके बेटे से मोटरसाइकिल लूट ली। महिला कांस्टेबल पलामू में प्रतिनियुक्त हैं। महिला कांस्टेबल के बारे में पुलिस को भी पूरी सूचना नहीं मिल पाई है। कुड़ू थाना पुलिस ने प्रारंभिक सूचना के आधार पर कार्रवाई प्रारंभ कर दी है। लूट की सूचना मिलने के बाद कुडू थाना पुलिस के साथ साथ सीमावर्ती रांची जिले के चान्हो थाना पुलिस भी छापेमारी अभियान चलाते हुए अपराधियों की गिरफ्तारी में जुट गई। हालांकि इस मामले में पुलिस को कोई सफलता नहीं मिली है। Jharkhand में 455 पदों के लिए कल से भरे ऑनलाइन फॉर्म। Jharkhand मैट्रिक स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2022 में शामिल होने के लिए शुक्रवार से ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। इसकी अंतिम तिथि 30 अक्टूबर निर्धारित की गई है। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा जारी संशोधित कार्यक्रम के अनुसार ऑनलाइन आवेदन भरने वाले अभ्यर्थी एक नवंबर तक परीक्षा शुल्क का ऑनलाइन भुगतान कर सकेंगे। वहीं तीन नवंबर तक फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड कर उसका प्रिंट आउट डाउनलोड किया जा सकेगा। अभ्यर्थी पाँच से आठ नवंबर तक ऑनलाइन आवेदन में किसी प्रकार का संशोधन कर सकेंगे। इस परीक्षा के माध्यम से फिलहाल उद्योग विभाग में कीट पालक, कुशल शिल्पी एवं अन्य समकक्ष श्रेणी के कुल 455 पदों पर नियुक्ति होगी। हालांकि बाद में अन्य विभागों से रिक्तियां मिलने के बाद इसमें जोड़ी जा सकती है। Jharkhand में तीन हजार से अधिक श्रमिकों की नौकरी खतरे में। महाराष्ट्र के नागपुर में कार्यरत राज्य के तीन हजार से अधिक श्रमिकों की नौकरी खतरे में है। सभी मजदूर नागपुर के टॉप वर्थ ऊर्जा व मेटल्स लिमिटेड में कार्यरत थे। जानकारी के मुताबिक बैंक लोन डिफॉल्ट केस में कंपनी का कामकाज पूरी तरह से ठप हो गया है। कंपनी में अभी तक लोन नहीं चुकाया है।
बढ़ता एनपीए की वजह से यह केस अब एनटीएसएल में ट्रांसफर कर दिया गया। कंपनी में करीब पाँच हजार श्रमिक कार्यरत हैं। इनमें अधिकांश श्रमिक Jharkhand व छत्तीसगढ़ के हैं। हालांकि कर्मचारियों के एक समूह आदिवासी मजदूर संघ ने इस मामले में भाजपा आदिवासी मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और सांसद समीर उरांव को त्राहिमाम संदेश भेजा है। पुरानी पेंशन के बाद अब लागू होगी कैशलेस स्वास्थ्य बीमा योजना। Jharkhand के कर्मियों को पुरानी पेंशन योजना लागू होने के बाद नई खुशखबरी मिल सकती है। लगभग दो लाख राज्य कर्मियों के लिए कैशलेस स्वास्थ्य बीमा करने की कवायद शुरू हुई है। विधानसभा की प्रत्यायुक्त समिति की पहल के बाद इस दिशा में स्वास्थ्य विभाग ने प्रक्रिया आगे बढ़ाई है। 25 अक्टूबर 2014 में राज्य सरकार ने राज्य कर्मियों को स्वास्थ्य बीमा का लाभ देने का संकल्प जारी किया था। पिछले 22 वर्षों से सरकार का यह संकल्प लागू नहीं हो पाया है। माले विधायक विनोद सिंह के सभापतित्व वाली प्रत्यायुक्त समिति ने इस मामले में पहल की। समिति का कहना था कि 22 वर्षों से एक संकल्प जस का तस पड़ा है, सरकार तय करे कि इसे लागू करना है या नहीं। कोडरमा के पूजा पंडाल में दिखेगी आदिवासी संस्कृति की झलक। शारदीय नवरात्र को लेकर जिले भर में उत्साह चरम पर है। शहर में आधा दर्जन से अधिक जगहों पर पूजा समितियों द्वारा पूजा पंडाल का निर्माण कराया जा रहा है। इस वर्ष भी सार्वजनिक दुर्गा पूजा समिति मड़ुआ टांड द्वारा विशेष तैयारी की जा रही है। इस वर्ष पूजा समिति का तिरपनवा वार्षिक उत्सव मनाया जा रहा है। समिति का पंडाल इस वर्ष आदिवासी थीम पर आधारित होगा। 40 फीट लंबा और 55 फीट चौड़ा पूजा पंडाल के अंदर मां दुर्गा समेत अन्य देवी देवता की प्रतिमा विराजमान होंगी, जिसका श्रद्धालु दर्शन करेंगे। यही नहीं, पूजा पंडाल के अंदर आदिवासी संस्कृति की कलाकृतियां श्रद्धालुओं के लिए विशेष आकर्षण का केंद्र होगी। यहाँ माता की पूजा अर्चना पुजारी भूतनाथ मजूमदार व विजयकांत उपाध्याय द्वारा होगी। धनबाद में पीएम आवास के तहत 304 फ्लैट आवंटित। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत भागीदारी में किफायती आवास के लिए 304 फ्लैट के लिए लॉटरी हुई है। सीनियर सिटीजन व दिव्यांग को ग्राउंड फ्लोर में 24 फ्लैट दिया गया। लॉटरी के माध्यम से ब्लॉक व फ्लोर की बुकिंग की गई। शेष 16 फ्लैट की लॉटरी दूसरे फेज में होगी। बता दें कि बारामुंडी में 3.8 एकड़ जमीन पर 320 फ्लैट बनाए जा रहे हैं। 10 ब्लॉक बनेगा, एक ब्लॉक में 32 फ्लैट होंगे। भागीदारी में किफ़ायती आवास के लिए चार सौ उन्नीस लोगों ने आवेदन दिया था, जिसमें तीन सौ सैंतीस लाभुकों ने पाँच हज़ार रुपये का चालान जमा किया था। जांच में बत्तीस लाभुकों के दस्तावेज में कुछ तकनीकी खराब मिली, लिहाजा 304 फ्लैट के लिए ही लॉटरी की गई है। मैराथन में दौड़े स्वास्थ्य मंत्री बना गुप्ता। 29 सितंबर को विश्व हृदय दिवस मनाया जा रहा है। इसको लेकर राजधानी रांची में विभिन्न स्वास्थ्य संगठन एवं स्वास्थ्य विभाग द्वारा कई कार्यक्रमों का आयोजन किया गया।
इसी के मद्देनजर रिम्स में मैराथन दौड़ का आयोजन किया गया, जिसके माध्यम से लोगों को जागरूक किया गया। इस मैराथन में स्वास्थ्य मंत्री ने भी हिस्सा लिया और दौड़ लगाकर लोगों से खुद को और अपने हृदय को स्वस्थ रखने की अपील की। बता दें, रांची में मैराथन का नेतृत्व सूबे के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने किया है। उन्होंने ही हरी झंडी दिखाई और एक किलोमीटर के मैराथन दौड़ में शामिल भी हुए। गढ़वा में लंपी वायरस का कहर, आधा दर्जन पशुओं की मौत। गढ़वा जिले में इन दिनों पशुओं में होने वाली बीमारी लंपी वायरस का प्रकोप बढ़ा है, जिसके चलते पशुपालकों किसानों में चिंता की लकीर देखी जा रही है। वहीं विभाग ने इस पर काबू पाने के लिए एक टीम तैयार कर प्रभावित क्षेत्रों में भेजी है। चिनिया थाना क्षेत्र के हेताल कला गांव में लंपी वायरस बीमारी का प्रकोप आ जाने से अब तक आधे दर्जन पशुओं की मौत हो चुकी है। फिर भी विभाग के पशु के अधिकारी बेपरवाह एवं लापरवाह बने बैठे हैं। बता दें, पशुओं के शरीर के कई हिस्सों में सिक्के भर के चकत्ते निकल रहे हैं, जबकि पशुओं का शरीर भी गल गल कर नीचे गिर रहा है। गिरिडीह में आभार रैली निकालकर सीएम को दिया धन्यवाद। झारखंड सरकार द्वारा 1932 के आधार पर स्थानीय नीति और ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण देने की खुशी में गांडे विधानसभा में आभार रैली निकाली गई। कार्यक्रम में गांडे विधायक डॉक्टर सरफराज अहमद और गिरिडीह विधायक सुदिव्य कुमार सोनू मुख्य रूप से उपस्थित रहे। आभार रैली गांडे बाजार स्थित पार्टी कार्यालय से निकाली और बाजार भ्रमण करते हुए महुदा मोड़ तक पहुंची। रैली के दौरान झामुमो कार्यकर्ताओं ने हेमंत सरकार जिंदाबाद के नारे लगाए और एक दूसरे को रंग अबीर लगाकर बधाइयां दी। इस अवसर पर पार्टी कार्यकर्ताओं ने मिठाई बांटकर खुशियां मनाई। पीएम किसान की बारहवीं किस्त जल्द। पीएम किसान सम्मान निधि की बारहवीं किस्त का इंतजार अब लंबा होता चला जा रहा है। हालांकि मीडिया में जो खबरें चल रही है उसके अनुसार जल्द ही राशि किसानों के खाते में केंद्र की मोदी सरकार डालने वाली है। बता दें, मीडिया रिपोर्ट की माने तो योजना की बारहवीं किस्त 30 सितंबर तक आ सकती है। ऐसा भी हो सकता है कि गांधी जयंती यानी 2 अक्टूबर को पीएम नरेंद्र मोदी किसानों के खाते में पैसा डाल दें। हालांकि इस संबंध में सरकार की ओर से अभी तक कोई आधिकारिक बयान सामने नहीं आया है। यह भी चर्चा में है कि पीएम किसान योजना के लिए जिन किसानों ने अब तक ई केवाईसी नहीं कराया है, उनके लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर जानकारी उपलब्ध कराई गई है। गुमला के स्कूल में धरना पर बैठे अभिभावक। झारखंड के गुमला जिले के चैनपुर प्रखंड मुख्यालय स्थित संत माइकल इंग्लिश मीडियम स्कूल के शिक्षक विकास उर्फ श्रील कुजूर के द्वारा बीते बुधवार को तेरह छात्राओं को निर्ममतापूर्वक मारपीट करने के बाद गुरुवार को सभी बच्चों के अभिभावकों ने स्कूल प्रबंधन के विरोध में जुलूस निकाला। अभिभावकों ने स्कूल प्रबंधन होश में आओ, प्रिंसिपल व शिक्षक को गिरफ्तार करो का नारा लगाते हुए स्कूल के गेट के पास धरना में बैठ गए।
आक्रोशित अभिभावकों कार्रवाई की मांग पर अड़े रहे। शिक्षक की मार से चोटिल कोई भी छात्र गुरुवार को स्कूल नहीं गए। एक चोटिल छात्र की मां ने रोते रोते कहा, हम अपने बच्चे को बेहतर शिक्षा देने के लिए इंग्लिश मीडियम स्कूल में भेजते हैं, मगर यहाँ के शिक्षक बच्चों को जानवर समझते हैं। यह शिक्षक नहीं है, एक हैवान है। इस पर कठोर कार्रवाई होनी चाहिए ताकि किसी के बच्चों को ऐसा दर्द न झेलना पड़े। नौकरी के साथ शिक्षा में भी आरक्षण का लाभ। वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि नौकरी में आरक्षण देने का काम तब तक सफल नहीं हो सकता जब तक शिक्षा में आरक्षण नहीं मिलता है। मेरी नज़र में आरक्षण का मतलब सत्ता में हिस्सेदारी है। डॉक्टर उरांव बुधवार को Jharkhand प्रदेश ओबीसी उत्थान समिति की ओर से पुराने विधानसभा परिसर में आयोजित आभार सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। सम्मेलन ओबीसी वर्ग के आरक्षण की सीमा 14 से 27 प्रतिशत करने को लेकर आयोजित किया गया था। डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि महागठबंधन की सरकार ने पिछले कई वर्षों से वंचित ओबीसी वर्ग के अधिकार को वापस दिलाने का काम किया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.